आज आप देख लीजिए कि लगभग दुनिया के आधा से अधिक देश भारत की ओर हाथ फैलाए बैठे हुए हैं कि कब हमें कोरोना वैक्सीन मिले। इंडिया ने पहले कोरोना वैक्सीन अपने देश में और अपने मित्र देशों को भी देना शुरू किया। उद्योग जब भी, भी लग चलाएंगे तो उद्योग चलाने वाले ही उद्योग चलाएंगे। सरकार का काम है सर, सरकार चलाना, नीति बनाना और देश कैसे चले इस पर ध्यान देने का।
नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। देश का आम बजट पेश हो गया है, लेकिन विपक्ष इस पर लगातार सवाल उठा रहा है। उनका कहना है कि देश को बेचने वाला बजट है, इसको लेकर Tejashwi Yadav भी लगातार हमलावर है। हमारे साथ बात करने के लिए JDU सांसद SUNIL KUMAR PINTU जी हैं। सर, वाकई में क्या ये देश को बेचने वाला बजट है?
देखिए, कोरोना काल के बाद पहली बार जो बजट पेश हुआ, आपने देखा कि कोरोना काल के अंदर में जो दुनिया के बड़े-बड़े देश जो अपने आप को पूरी दुनिया का चौधरी कहते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, जर्मन हो, चाहे ब्रिटेन हो, वहाँ पर भी कोरोना उनसे कंट्रोल नहीं हो पाया और अपने देश के नागरिक को वे लोग बचा नहीं पाए। हमारे देश के पॉपुलेशन के हिसाब से जो हमारे यहाँ कैजुअलिटी हुई और उनके देश के पॉपुलेशन के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो उनके यहाँ का परसेंटेज बहुत हाई है। देश में माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन करके और जनता का विश्वास जीतकर जो यहाँ कोरोना को कंट्रोल किया, इस बजट में कोरोना के ऊपर ही फोकस करते हुए हेल्थ का, सिर्फ हेल्थ का ही बजट को लगभग डबल किया गया और सभी को मेडिसिन देने की बात आ रही है, सभी को दवाइयाँ दी जाएगी, सुई पड़ेंगे। आज आप देख लीजिए कि लगभग दुनिया के आधा से अधिक देश भारत की ओर हाथ फैलाए बैठे हुए हैं कि कब हमें कोरोना वैक्सीन मिले। इंडिया ने पहले कोरोना वैक्सीन अपने देश में और अपने मित्र देशों को भी देना शुरू किया। ऐसे हालत में जिनको ये नहीं समझ में आएगी, उनको लग रहा है कि ये प्राइवेटाइजेशन का, इसमें कहीं नहीं है। अगर देश में लोगों को रोजगार देना है कोरोना के बाद के काल में जो बेरोजगारी बढ़ी है, तो सबसे ज़्यादा है कि आपको उद्योग को बढ़ावा देना होगा, सभी सेक्टरों में काम को बढ़ावा देना होगा। आज इतने एनएच बनने की जो घोषणाएं हुई है, उससे सबसे ज़्यादा होगा कि जैसे ही एनएच बनेंगे, घर बनेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर में जब खर्च सरकार खर्च करेगी तो लोगों को रोजगार मिलेंगे। लोगों को एक डर था कि कोरोना के बाद कहीं ये सरकार कोई ऐसा टैक्स न लगा दे लोगों के ऊपर, परंतु ये धन्यवाद के पात्र हैं माननीय वित्त मंत्री महोदय और माननीय प्रधानमंत्री, जो देश पर कोई प्रकार का टैक्स न लगाकर पूरी तरह लोगों को रोजगार और स्वास्थ्य को सबसे पहली प्राथमिकता देते हुए इस साल का बजट लाया।
Tejashwi Yadav की ओर से लगातार निशाना साधा जा रहा है कि Bihar के लिए बजट में कुछ नहीं है और देश को बेचने वाला जो लगातार अन्य विपक्षी दल भी कह रहे हैं कि निजीकरण को बढ़ावा मिल रहा है।
देखिए, कोई निजीकरण को बढ़ावा नहीं मिल रहा है। अगर आपको निजीकरण का बढ़ावा आप कैसे कर सकते हैं? अगर हम किसी प्राइवेट सेक्टर को अधिक से अधिक काम को बनाने के लिए अगर उसको मौका दे रहे हैं तो ये कोई निजीकरण नहीं है। जब तक सरकार फैक्ट्री लगाकर फैक्ट्री नहीं चला सकती है, उद्योग जब भी, भी लग चलाएंगे तो उद्योग चलाने वाले ही उद्योग चलाएंगे। सरकार का काम है सर, सरकार चलाना, नीति बनाना और देश कैसे चले इस पर ध्यान देने का। कैसे इंडस्ट्रीज हमारे हिंदुस्तान में जो बंद पड़ गए थे कोरोना काल में, उनको पुनः जीवित करने का, उनको चलने का और वो उनका और अधिक से अधिक वहाँ पर लोगों को नौकरी मिल सके, ये सरकार का मेन फोकस है।
Tejashwi Yadav की ओर से Bihar के ब-, लो, के लिए भी बजट के लिए सवाल उठाया गया।
देखिए, तेजस्वी जी को पहले कहिए कि पूरा बजट को पढ़ लें, वो समझ लें, फिर उसके बाद वो सवाल उठाए ना तो मैं उनका जवाब दूंगा। Bihar के लिए भी इस बजट में है। आपने देखा है कि Bihar का माननीय मुख्यमंत्री जी की जो सोच थी कि हर जगह प्रीपेड मीटर लगे, भारत सरकार ने उस प्रीपेड मीटर को स्वीकारा है कि पूरे अब देश में लगेगी। एक करोड़ गरीब महिलाओं को उज्ज्वला में गैस सिलेंडर दिया जाएगा, तो क्या एक करोड़ में Bihar के गरीबों को नहीं मिलेगा? तेजस्वी जी को ये जानना चाहिए। जो रोड बनने जा रही है, जो बंगाल से आसाम जाएगी, वो भाया Bihar ही रोड जाती है, उस रोड में भी Bihar का भी पार्ट है। पूरे देश में सारे लाइनों का विद्युतीकरण हो रहा है, तो क्या Bihar के बिजली की ट्रेन के लाइनें हैं, क्या उनका विद्युतीकरण नहीं होगा? दो साल के अंदर में पूरे देश के हर एक ट्रैक के ऊपर विद्युतीकरण करने का सरकार का निर्णय।
Bihar में आप लोग के एक अलायंस है जीतन राम मांझी, उनका कहना है कि जिस तरह से निजीकरण को बढ़ावा मिल रहा है उसमें आरक्षण की भी व्यवस्था होनी चाहिए।
देखिए, ये उनकी मांग है। ये तो सवाल निर्भर होता है कि जब ये पार्लियामेंट से ऐसा कोई कानून पर आएगा तो होगा कि निजी क्षेत्रों में भी आरक्षण मिले, क्योंकि ये मामला पूर्व से लंबित है। जब तक इस पर पार्लियामेंट में कोई बहस होकर निदान नहीं निकल जाता तब तक कुछ भी कहना गलत।
एक आखिरी सवाल है सर, जिस प्रकार से चुनावी राज्यों पर भी फोकस किया गया तो विपक्ष का ये भी कि चुनावी बजट है।
नहीं, चुनावी राज्य से क्या मतलब है? हर राज्य को अपना आज अभी अभी जो माननीय वित्त मंत्री जी ने कहा है कि हर राज्य अब अपने राज्य में खर्च के लिए बिना केंद्र से पूछे और पैसा उठा सकते हैं, तो इस, इसमें तो कहाँ कहा गया कि सिर्फ चुनाव वाले ही उठाएंगे। उन्होंने तो हर राज्य को कहा कि अब हर राज्य भी अपने क्षेत्र, अपने राज्य में विकास के लिए देश के बजट, देश के खजाने से पैसा ले सकते हैं। तो उसमें तो कहीं ऐसा नहीं था कि सिर्फ बंगाल और केरल जहाँ चुनाव होने हैं, तमिलनाडु वही लेंगे, सभी राज्यों को मिला है मौका।
तो ये थे SUNIL KUMAR PINTU जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि ये बजट देश और Bihar के लिए भी सभी लोगों के लिए लाभकारी है। फिलहाल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हम कमेंट बॉक्स में बताएं। अब तक हमारे news4Nation चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल सब्सक्राइब कर ले। इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें। शुक्रिया।